हमारी दूसरी अपील थी कि अर्विंद केजरीवाल जी को इंसुलिन फिर से शुरू करने दीजा है हमारी इन दोनों एप्लिकेशन्स का इन दोनों प्रेयर्स का भारतिय जन्तापाटी की ईडी ने भारतिय जनतापाटी के तिहार प्रशासन ने पुर्जोर विरोध किया कोट में उन्होंने कोट में खड़े होके कहा कि अर्विंद केजरिवाल जी को अपने स्पेशलिस्ट डॉक्टर से बात करने की कोई जरूरत नहीं है अरविन केजरिवाल जी को इंसुलिन की कोई जरूरत नहीं है उन्होंने आधार बनाया और कहां कि हमने एम्स के डॉक्टर से कंसल्ट किया है हमने एम्स के डॉक्टर से बात किया है अगर वो एम्स के डॉक्टर का डायेट चार्ट फॉलो करेंगे तो उनको किसी भी प्रकार की इंसुलिन की जरूरत नहीं होगी जो कागजात उन्होंने आधार बनाएं इस बयान के जो कागजात उन्होंने सब्मिट की एक कोट में वो क्या दिखाते हैं ना एडी ने ना तिहाड प्रशासन ने किसी भी डायबिटीज के स्पेशलिस्ट डॉक्टर से अरविंद केजर दिवाल जी का कॉंसल्टेशन करवाया ना कोई चेक अप करवाया और ना ही जिस डायट चार्ट को वो आधार बना रहे थे ये किसी डायबिटीज के डॉक्टर ने नहीं बनाया ये किसी डायबिटीज के डिपार्टमेंट ने नहीं बनाया ये मार्त्र डिपार्टमेंट डायेटिटिक्स और न्यूटिशन ने बनाया और इनने जो कागस सब्मिट की हैं उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि डायेट चार्ट बनाने वाली MBBS डॉक्टर नहीं है एक चीफ डायेटिशन है अब आप ये बताइगे ये क्या मजाख है अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री है अर्विंद केजरिवाल जी को 30 साल से डायेटिज है अर्विंद केजरिवाल जी को 54 यूनिट इंसुलिन ने न कर रहे हैं, उनकी इंसुलिन का विरोध कर रहे हैं, इस मामले पर क्योंकि रखतार साला है, उससे पहले क्या इस कत्रिक के साथ ज़ा बता रही हैं, आप रोगोंने को रिजोइंडर कर रही हैं, और हमने ये सपश्ट कहा हैं, कि हम अपने डॉक्टर के साथ, एक स्पेशलिस् जो लगातार काफी समय से हैं, अर्विंद के जरिवाल जी की डायबिटीज को मॉनिटर करते हुए आए हैं, जो उनकी मेडिकेशन को मॉनिटर करते हुए आए हैं, जो उनकी डायट को मॉनिटर करते हुए आए हैं, उनकी साथ हमें कॉंसल्टेशन चाहिए, और हमें पिर से शुरू करने का की अजाज़त चाहिए